मम्मी रो रहा है क्योंकि इनके कमर से लेकर पेट तक पूरा दर्द हो रहा है। आज से आठ साल पहले गिर गया था, छोटे से बड़े आकार ले लिया। रात में मम्मी इतना रोया मैंने जिंदगी में नहीं देखा। सुबह होते ही गाय को माट पे लगा दिया। ये सब मम्मी करता था। घर आने के बाद देखा मम्मी का अभी भी दर्द है, इसीलिए आज मैं घर सफाई कर रहा हूँ। कल रात सिर्फ मूरी खाया था, उस बर्तन को ही साफ कर रहा हूँ। फिर मैंगो से मूरी को मिक्स करके खा रहा हूँ। पता नहीं खाना कैसे बनाएंगे, इसीलिए बोलता है मम्मी के अलावा सब कुछ अधूरा है। घर में मिट्टी मिक्सिंग करने का मशीन आया, भगवान की कृपा से मशीन खराब हो गया। अच्छा हुआ क्योंकि आज पूरा मूड मेरा खराब है। मामी आके खाना बना कर दिया साग और आलू से। बहुत भूख लग गया इसलिए फटाफट खा लेता हूँ। खाने के बाद बारिश आना शुरू हो गया और माँ को देखो सो रहा है एंड बीच बीच में चिल्ला के उठता है दर्द से। स्नान करने के बाद आलू को मिक्स कर रहा हूँ। यार बहुत भूख लग गया। मम्मी खाना नहीं खा रहा है, इसीलिए बाजार आके मैगी और मामा का घर से चिकन लेकर आया। आज पता चल गया माँ इतना मेहनत करता है हम सारे लोगों के लिए। मैंने मैगी बना लिया, दीदा को मैगी दिया और माँ को चावल दिया। कल मम्मी सिलीगुड़ी जाएगा डॉक्टर के पास। प्लीज आप लोग दुआ करना ठीक हो जाए जल्दी से।